MP board के कक्षा 10वीं के विद्यार्थी जितने भी हैं, आप सभी के लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। देख सकते हैं मेरे पास इंग्लिश का सेट ए है, इसके बाद ये रहा आपका सेट बी, ये सब अलग-अलग सेट पेपर है। इसके बाद है हमारा सेट सी और आखिरी जो है हमारा सेट डी है। तो चार ही सेट पेपर आपके सामने है। तो मैं आपको जो चार ही सेट पेपर में जितनी भी एप्लीकेशन है, इसके बाद लेटर है, इनको सभी को एक ही वीडियो में कंप्लीट करने वाली हूँ। देखिए आपको जो लेटर और एप्लीकेशन याद करने में जितनी मेहनत लगती है और आप अच्छे से लिखते हैं, लेकिन आपकी मेहनत के अनुसार आपको नंबर नहीं मिल पाते हैं, तो किस कारण से नहीं मिल पाते हैं, तो यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे और आपकी मेहनत भी अकारत नहीं जाएगी। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा। देखिए एक वीडियो आप पर भारी पड़ सकता है और आधा अधूरा ज्ञान क्या है, खतरनाक होता है। तो पूरा वीडियो देखिएगा बिना स्किप किए, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो देखते हैं हम एप्लीकेशन लिखने का तरीका, इसके बाद जो लेटर लिखने का तरीका किस प्रकार से लिखते हैं। तो चलते हैं वीडियो की ओर। मैंने आपको कहा था कि मैं आपको एप्लीकेशन और लेटर लिखने का तरीका बताऊंगी। तो ये रही हमारी पहली एप्लीकेशन, कौन सी है, बुक बैंक की। तो देखिए कि आपको किस प्रकार से लिखना है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा छोटा कर दूँ ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए यहाँ पर। तो देखिए जिस प्रकार से इसमें लिखा है, क्या लिखा है ये टू, इसके नीचे द प्रिंसिपल, इसके जो जस्ट नीचे लिखा है हमने गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल, फिर इसके नीचे हमें लिखना है खड़ीहाट, जो भी आप लिख सकते हैं, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, जो भी आप लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, देखिए सीध में आपको लग रहे हैं, सीध में बिल्कुल, तो सीध में ही आपको न्यू लिखने हैं, एक भी अक्षर आपको इधर से उधर नहीं लिखना है। देखिए यही तरीका है आपका सही लिखने का एप्लीकेशन। इसके बाद जो हमारा सब्जेक्ट आता है, ये सब्जेक्ट भी इसी प्रकार से लिखना है, और book book from the book bank इस प्रकार से लिखना है। इसके बाद हमारा सर आ जाएगा, इसकी सीध में ही हमें देखिए हर एक वर्ड को आपको सीध में लिखना है, सीध से ही चलाते हुए चलना है हमें, तो ताकि आपके नंबर नहीं कहते। यही रूल है आजकल कि सीध में ही लिखना है हमें, इधर उधर अक्षर हमारे नहीं जाने चाहिए। तो देखिए पहला जो है हमारा कि I I beg to say that I am a student of class eleventh है, तो यहाँ इलेवेंथ है तो आप यहाँ पर टेंथ क्लास लिख देना क्योंकि आपका टेंथ की है, टेंथ यूर स्कूल। और my father is a poor farmer, he is unable to my books from the, from फिर है आपका kindly grant me book from the book bank. तो ये इस प्रकार से आपकी एप्लीकेशन हो चुकी है। इसके नीचे जस्ट इधर साइड आपको कोने में इधर देखिए, आपको इधर नहीं लिखना है, आपको इधर लिखना है। ये एकदम राइट है और इधर आपका एकदम गलत। ये आजकल इधर नहीं लिखा जाता, हर एक बच्चे को पता है अब तो ये। तो आपको यहाँ पर लिख देना है thanks, thanks your obediently, और जो भी नाम लिखा लिखा होगा आपका, जो एप्लीकेशन में नाम लिखा हुआ देगा आपको वही लिखना है और कोई सा नाम नहीं लिखना है। यदि नहीं दे तो आपको नाम लिख देना अपना खुद का, या आप दूसरे का भी नाम लिख सकते हैं, चलेगा। लेकिन यदि नाम दिया है तो आपको नाम लिखना है। तो यहाँ पर मधु जैन लिखा है और डेट आप जिस दिन आपका इंग्लिश का पेपर है वही डेट आपको यहाँ पर डालनी है। तो देख लीजिए यही आपका सही तरीका है एप्लीकेशन लिखने का। देखिए इस प्रकार से किस प्रकार से लिखा है यहाँ पर, इसी प्रकार से आपको परीक्षा में लिखना है ताकि आपके एक भी नंबर नहीं कटेंगे और आपकी मेहनत अकारत नहीं जाएगी। जो आपने जो पढ़ गए यानी कि याद करके लिखी है, और देखिए लिखने में भी टाइम लगता है एप्लीकेशन को। बहुत जिन बच्चों को नहीं आता है वहाँ बहुत मेहनत से करते हैं, इसलिए सही तरीका मैं आपको यहाँ पर इसलिए ही बता रही हूँ। देखिए अगला जो आने वाला है हमारा लेटर, देखिए लेटर लिखने का भी यही तरीका है। देखिए यहाँ पर लिखा है जो आपका जो पता है वही पता आपको लेटर में दिया रखेगा, वही पता आपको यहाँ पर लिखना है, आपको कोई सा भी पता नहीं लिखना है। इसके बाद देखिए ये तो हो गया आपका पता ही है, आप किसको लिख रहे हैं, डियर मोहित वहीं पर दे देगा सब कुछ आपको, जो आपका प्रश्न रहेगा उसमें दिया रखेगा। ये डियर मोहित को लिख रहे हैं यहाँ पर। तो I hope, मैं आशा करता हूँ you are very very well, यानी कि तुम एंड फाइन, तुम वहाँ ठीक हो गए और अच्छे हो गए। और you will be glad to now that my elder brother sister is going to be married next week on 17 September 2020. Father would come to give an invitation card to your family very very soon, but I am personally invited invited but I am sorry ये तो हो चुका है, because क्योंकि you are you are my class fellow and as well as friend, I request you to join the marriage party. यहाँ पर जो बड़े भाई की या बड़ी सिस्टर की शादी हो रही उसमें आप अपने भाई अपने दोस्त को इनवाइट कर रहे हैं, यही पत्र है आपका। तो आपको देखिए यहाँ पर क्या लिखना है, your sincerely, क्या लिखना है यहाँ पर, your sincerely, और जिसे लिख रहे हैं उसका नाम आकाश आचार्य। तो इस प्रकार से आपका ये लेटर हो चुका है यहाँ पर। और इसके बाद में जो हमारे आने वाली है एप्लीकेशन अगली वह है हमारी कौन सी, लाउड स्पीकर की। आप देख सकते हैं ये हमारे लाउड स्पीकर की एप्लीकेशन है। देखिए किस प्रकार से लिखा है यहाँ पर, टू द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, यानी कि जिलाधीश कलेक्टर को आप लिख रहे हैं यहाँ पर। ये फिर सब्जेक्ट में लिखना है an application for imposing requesting restriction restriction on the use of loud speaker. देखिए आपको एक ही लाइन छोड़ना है, बार बार लाइन नहीं छोड़ना है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। और जो सीध में आपको वर्ड लिखने हैं यहाँ पर क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर सीध में ही वर्ड लिखिए, देख सकते हैं आप एक ही लाइन से टकरा रहे हैं। तो इस प्रकार से आपको एप्लीकेशन लिखना है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर पढ़ के, जिनके पास नहीं है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से कंप्लीट करिएगा। देखिए I beg to say that state that I am a student of class eleventh या टेंथ लिखना है आपको, ऑफ एंड याली and my board exam are near and pass. All the student are busy in preparing for, यह लाइन आ चुकी है आपकी, preparing for exams, but some people और some people enjoy full liberty to use loud speakers और एट हाई वॉल्यूम पर एज ए रिक्वेस्ट रिजल्ट, सॉरी क्या है यहाँ पर result, we we are not able to study और I request you kindly impose restriction, restriction है ये आपका on the use of loud speaker. और देखिए यहाँ पर आपको इस प्रकार से लिखना है, thanks your sincerely Subhash Dubey, और डेट वही लिखना है जिस जिस तारीख के दिन आपका पेपर है। तो देख लीजिए ये इस प्रकार का आपकी जो एप्लीकेशन है लाउड स्पीकर की ये पूरी हो चुकी है और ये आपके चार ही सेट पेपर में है, तो आप इन्हें अच्छे से कंप्लीट करेगा और इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख के जाएगा, आपके नंबर बिल्कुल भी नहीं कटेंगे, ये मेरी आपसे फुल गारंटी है। तो आप अच्छे से कंप्लीट करेगा एप्लीकेशन और लेटर को, यही सही तरीका है एग्जाम में लिखने का।